दोश्तुरु मिस्कार आप सभी का स्वागत है आज की इस वीडियो में आज की इस क्लास में हम प्रीवी सीर की जो सीरीज हमने कांटिनू की है सभी सब्जेक्ट की उसमें हम आज बालविकार से हम सिच्छा सास्तर का दो हजार सोला का पेपर सॉल्व करेंगे तो चैनल पे अ उनको देखिए वीडियो सुरू करने से पहले आप कुछ की वर्ड देख सकते हैं जो आपको प्रशन को सॉल्व करने में वदद करेंगे जितने भी लोग लाइव देख रहे हैं इस क्लास को उन सभी को नमस्कार कैसे हैं आप सब कमेंट करके बताईएगा कहा जा रहा है य अप्शन में प्रोटसाहित करना लिखा है अंताहक्रिया करते हैं बच्चे ऐसा लिखा है या कहीं पर बालकेंडी सिच्छा का समर्थन किया जा रहा है या पिर समयसी सिच्छा की बात कही जा रही किसी भी प्रकार का भीदभाव नहीं किया जा रहा है तो यह सब प्वारि में सामिल करना सक्री भागिदर यह सब पॉजिट्व की वर्ड है इनका यूज आप कैसे करेंगे इस वीडियो में आप अभी क्लियर कर पाएंगे अब यहां पे निगेट्व की वर्ड है कुछ जैसे हतोत्साहिद करना तो हम बच्चे को किसी भी प्रकार से हतोत्साहिद नह द्वाओं में आना बच्चों पर द्वाओं बनाना रटना याद करना कंठस्टी करना अगर ऐसे कोई ऑप्षण आते हैं तो वह अपने आप में निगेट्व होगा और वह प्रश्न का उत्तर नहीं होगा अगर प्रश्न सकारात्मक है अब सकारात्मक अभी को के तरफ वीडियो को भी लाइक कर दिए क्योंकि आप भावनाओं में हो जाते हैं और लाइक करना भूल जाते हैं कि कुश्चन नमबर एक आपके सामनी पहला पश्चन देखिए क्या कहला यहां पर भारत में अधिकांस कच्छाएं बहुभासी होती है और इसे सिच्छक दौ होता है जहां पर प्रतेक बच्चे की भासा का सम्बान किया जाएं किसी भी चेत्र से किसी भी हो miejsce है तो आपको उसकी भासा से fairly जाश रहा भी पर सकती है और को सिचَّ कि दौरा इसको किस रूप में आप देखेंगे क्या बाध्य होती है अगर कच्छ campaigns बहुवासी बच्चे हैं भारत में कहा जा रहा है कि कच्चा है बहुवासी होती है बिलकुल सही बात है तो एक समस्या नहीं होती है ठीक है और नहीं ये बाधा होती है और बाधा और परेसाली लगबग पर्यावाची है तो ये भी नहीं होती है तो होता है क्या है बहुवास सिच्छारतियों दोरा दी गई गलतियां और तुटियां सिच्छारतियों दोरा की गई गलतियां और तुटियां यहाँ पे होगा पहला अपसल सिच्छक और सिच्छारतियों की असफलता की सुचक है मतलब अगर बच्छे गलतियां करते हैं तो इससे ये प्रतित होगा कि व अवसर है देखिए पहला option तो हमने आपको बता दिया गलत हो जाएगा क्योंकि असफलता और सफलता के सुचक नहीं अगर बच्चा कोई गलती कर रहा है आप यहां पर सीख रहें गलती अगर कर रहें क्लास में ही तो इसका मतलब यह नहीं कि आप सफल होंगे या असफल समझने के अवसर की रूप में अभी अभी हमने आपको positive आने keyword में बताया था कि बच्चे को हमें ज्यादा से ज्यादा अवसर देना है तो यहां में बच्चे को ज्यादा से ज्यादा अवसर मिल नहीं है ऐसे ही आप सही प्रश्णों के आंसर टिक कर पाएंगे अब आपके जो बच्चा कमजोर होगा और जो बच्चा उतक्रश्ट होगा उसको चिनने के मतलब अलग-अलग करने की बात कही जा रही है इससे क्या होगा जो बच्चा वीक होगा वो डिमोटिवेट हो जाएगा हतोत साहित हो जाएगा और पढ़ नहीं पाएगा तो यह negative इसलिए हो जा आवसर सब्द लगने के बावजूद यहां पर क्या है चिंतन को समझने के उसर तो यह positive हो गया क्योंकि यहां पर बच्चे को समझने का मौका दिया जा रहा है कि यह गलतिया कर रहा है और बच्चा गलतियों से ही सीखता है एक question आया है कराएंगे आपको जितने भी previous से है गलतियों से भी question आया है मतलब यह जो topic है कि गलतियां क्या है तो गलतियां सफलता की सफलता की सुचक नहीं बलकि एक आवसर की रूप में इसको देखना चाहिए डैस के विचार से बच्चे सक्री गया निर्माता तथा लन्ह वैग्यानिक है जो संसार के बारे में अपन चार अवस्थाएं बताएं उनके नुसार बच्चे सक्री गया निर्माता होते हैं और संसार के बारे में अपने सिद्धान्तों की रचना सोयम करते हैं यहां तक बच्चे लन्ह वैग्यानिक होते हैं यह बात भी कही है जीन प्याजे ने तो यहां पे इस पशने के लिए आपको उतर मिला option number C question number 4 दिखेगा बाल के लिए सिच्छा साथ्र का अर्थ क्या है बच्चों को सिच्छक का अनुगमन और अनुकरर करने के लिए कहना बच्चों की अभिवेक्ति और उनकी सक्री भागिदारी को महत्व देना बच्चों को पूर्ड रूप से सुतंत्रता सब्सक्राइब कुछ औरшего हutar गया मैं ऋच्छा, तरुब यह हो सब्सक्राइब कर दो नहुंकомूरे यहां पर बच्चों को नयतिक सिच्छा देना यह बात गलत नहीं है लेकिन बाल के लिए सिच्छा का कॉंसिप्ट नहीं है तो यह गलत हो जाएगा नयतिक सिच्छा देना गलत बात नहीं है लेकिन बाल के लिए सिच्छा में नयतिकता की बात को कोई विसेश मतलब बहागिदारिता को महत दिया जाएं तेकि यहां पर क्या लिखा है सक्री सक्री भागिदारी हमने आपको इस टार्टिंग में जो पॉइंट दिखाए थे वह आपको यहां पर लगबग सभी प्रश्ण में देखने को मिलेंगे क्योंकि बच्छे जब सक्री होगा उसकी को भी ध्यान में रखा जाए कच्छा में पाच्वा प्रश्ण में आपे जटिल परिष्थिती को संसुधित करने में सिच्छक बच्चों की सहायता कर सकता है कोई भी सहायता ना दे करके भाई सिच्छक का काम सहायता देना है यहां पर कहा जाना है कोई भी सहायता ना दे क करके तो यह पहले ही गलत हो गया उस पर एक भासर दे करके हमने आपको बताया था भासर क्या निगेट्यू है यह भी गलत हो गया सी ऑप्शन है कारे को छोटे-छोटे हिस्सों में बाट कर निर्देश देकर तो देखें यहां पर कुश्चन नमबर पांच के लिए सी और डी में इससे बेस्ट आप्शन चूज करना है दोनों आप्शन सही हो सकते हैं अब यहां पर निगेट्यू एक आप्शन को हटाईए यहां पर क्या कहा जा रहा है डी आप्शन में प्रतियोगिता को बढ़ावा दे कर और सबसे पहले कार पूरा करने वाले को पुरशकार दे क हमें क्या करना है बच्चों की सहाइता करना है और जटिल परिष्टिती है तो यहां पर हम प्रतियोगिता बढ़ाव दे दे दें तरीके से लालच है पुरुसकार देना है तो यह उतना प्रभाशाली नहीं जब कि यह है कि कारे को छोटे छोटे इसुम बाठते हैं यूलि क्या है कारे को छोटे-छोटे हिस्सों में बाट कर निर्देश्ट लिख करते हैं ठीक है इसका सी ऑप्शन सही होगा सिच्छार्थियों से यह पेच्छा करना कि वे ग्यान को उसी रूप में पुनह प्रस्तुत कर देंगे जिस रूप में उन्होंने उसे ग्रहान किया है एक कि प्रभावी आकलन युक्ति हैं समस्यात्मक है क्योंकि अनवहों की ब्याख्या करते हैं और ज्यान का जियों का त्यों पुनह प्रादित नहीं करतें अच्छा है क्योंकि जो हमारे मन में है मुझसे रिकार्ड करने लगते हैं देखिए कहा क्या जाना है सिच्छार्थिय यानि बच्चों से हम यह पेच्छा कर रहा है कि हमने जो उनको पढ़ाया है जैसे हमने संग्या की परिवासा जो पढ़ाई एजटिस उसे याद करने बच्चे और उसे तरीके से आपको सुना दे तो क्या यह प्रभावी होगा नहीं क्योंकि यहां पर याद करने को बढ़ा गए बच्चा कि आपके पास बी ऑप्शन अब ऑप्शन यह पढ़ें भी ना तर्भी यह उत्तर लगा सकते हैं कि आपने तीन निगेटिव ऑप्शन ढोड़े लिए हैं लेकिन पढ़ना आवश्यक है हो सकता है इसमें भी कुछ ऐसा लॉजिकल दे दिया हो तो कहा रहा है समस्यात्मक है क्योंकि अनुभौण की व्याख्या करते और ग्यान क को जिएो करते हो पुनाहुत पादित नहीं करते ठीक है तो यह समस्यात्मक है अगर बच्चे सेम टूशेम वही चीज कौपी कर रहे हैं जो आपने पढ़ाया है अपना कुछ उसमे ख्रेटिविटी नह करते हैं अगला कोश्चन है आप जब सिच्छार्तियों को समय में किसी समस्या पर चर्चा का अवसर दिया जाता है तो उनके सीखने का वक्र कैसा होता है जब बच्चों को ग्रुप में हम मौका देते हैं कि आप किसी एक टॉपिक पिमालिया हमने चर्चा करने के लिए दे दिया कि आप पैटा अपने परिवार के बारे में सभी लोग चर्चा करें तो इससे क्या हो गा सीखने का वरावनत समान 18 क्योंकि क्रुप में बच्चे डिसकेसन करेंगे तरह तरह की चीजें निकल करके का आईएंगी हर बच्चा होता है अपने अपने विचारों को वहाँ पे साजा करेगा कि उसके घर में कैसे क्या होता है मतलब अपने आदर्शों को अपने बड़े जिनसे भी उसने बच्चे ने कुछ सीखा है वो सब प्रिजेंट करेगा अपने विचारों को तो सीखने का जो वक्र होगा वो क्या होगा बहतर हो जाएगा अवलत इस्थिर तो बिलकुल नहीं होगा समान भी नहीं होगा क्योंकि अलग अलग बैकडाउन से बच्चे आते हैं कुछ ना कुछ अपने अपने विचारों को रखेंगे या कोई और आप टॉपिक दे दे मालिया प्रदू इसलिए आपको परिवार का ठीक है तो इस तरीके से आप यहां पर समझ सकते हैं कि बहतर होगा वक्र कोश्चन नमबर आठ दिखिएगा विकास की गती एक बैक्ति से दूसरे में भिन्म होती है किन्तो एक डैस्ट नमूने का अनुगमन करती है यहां पर होगा अनुगमन क करती है तो अगर आपने विकास का पहला चेप्टर नहीं पढ़ा है जिसमें हमने आपको पढ़ाया है विकास के सभी सिद्धानतों को तो इसका भी लिंक को उपर आई बटन में या फिर प्लेलिश्ट एक बार चेक कर लीजेगा उसमें आपको वो वीडियो मिल जाएगा क कर अपको पता है कि पैर हांथ है जो भी है एक मिष्चित क्रम से विक्सित होते हैं उसका विकास होता है तो आप्रत्याश्वित होता यह बेवस्तित होता है ठीक है यहाँ पे इस प्रश्णी के लिए अंसर मिलेगा आपको option number C विकास के लिए विकास से जो पहला ही चेप्टर है आपका development वहाँ से आपको दो प्रश्णी मिलेंगे आपकी परिच्छा में कहा जारा है विकास के लिए निमेलिकित में से को इसा एक उचित है सामाजिक सांस्कृतिक संदर्व विकास में एक महतपेड भूमिका का निर्वाह करता है विकास एक आयामी है विकास प्रथक होता है विकास जनम के साथ प्रारम होता है और समाप्तुजाता है पहली बात जन्म से के साथ प्रारम होता समाप्ट हो जाता यह अपने आप में ही गलत है क्योंकि विकास जीवन पर रंत चलने वाली प्रक्रिया है इसके लिए एक सिद्धान्त भी आपने पढ़ा होगा निरंतरता का सिद्धान्त विकास समाप्ट नहीं होता यह ऑप्शन ग सामाजिक सांस्कृतिक संदर्म विकास में एक महत्पोर भुमिका का निर्वा करता है नहीं समाज की दोरा बच्चे का विकास होता है सामाजिक और सांस्कृतिक जो संदर्म है उसकी भी भुमिका होती है बच्चे के विकास में तो यहाँ पहला आप्शन अगर आपने लग तो फिर वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा तो माइन मत करिएगा आप लोग सीखने पे धाल दीजिए कोशन नमबर दस यहां पर शेर कर दीजिए गाइबर वीडियो को सब लोग सेर कर दीजिए लाइक कर दीजिए चैनल पर यहां है फर्स्ट टेम देख रहे हैं तो आप जैसे यह स्तुतियां सामान हो जाएंगी तो हम आपको और भी वीडियो देना शुरू करेंगे तो यहां पर कोशन नमबर दस देखिए एक दूसरे से दिन में क्यों होते हैं तो आपको यह बिलकुल मतलब सीटेट का यह फेवरेट कोशन हर बाहर आता है बिनता क्यों होती दूसरे से भिन्नता जो होती है वे वलसा नुक्रम और वातावरड की बीच अन्यों क्रिया की करण देखती जो है आपस में एक भिन्न भिन होती है चाहे वो जुड़वा ही बच्चे क्यों ना हो चाहे रिलेशन में किसी के आप आस पास बच्चे देखिए बिलकुल एक ज समाजी करण में परिवार की बहुन का क्या है रोमांचिकारी है मुख्य है गाळ है कम है त्पोर τो नहीं है ठीक है गाऊड मतलब होता धुटियक जिपकी बहुन का क्या है प्राटमिक है यानि मुख्य बहुन का है तो यहां पे इस कांसर मिलेगा बच्चिन नमبر B देखे ये भी question P.A.J. से है तो आपने देखा इस class में P.A.J. से आपको 2 से 3 प्रशने मिलते हैं और कोहलबर्ग से भी 2 प्रशने और वाईगोट्सकी से भी लगबर 2 प्रशने और वेकास से 2 से 3 प्रशने तो ये मुख्य topic है इनको पढ़ना चाहिए ये आपकी pedagogy को भी मज दिश्बूत करते हैं question number 12 सही आपको देखना लेकि आपचारिक संक्रियात्मा का वस्था जो होती है वो 11 वर्स से उपर होती तो इस वर्स में बच्चा क्या अनुक्रणड प्रार्म करता है ग्यारा वर्स में थोड़ी अनुक्रणड प्रार्म करेगा अनुक्रणड तो पूर्व संक्रियात्मक बच्चा निगमात्मक तो ये भी नहीं होगा question number 12 के लिए यहाँ पर आपको सही जवाब मिनेगा option number D मोर्त संक्रियात्मक इसमें बच्चा जो है संधारर और वर्गी करने के योग हो जाता है comment box में बताईएगा कि मोर्त संक्रियात्मक अवस्था क कि एज क्या होती है कब से कब तक होती है ठीक है हम आपको हिंट दे रहे है जीरो से दो दो से साथ साथ से ग्यारा और ग्यारा से पंद्रा आपको यह बता ही दिया है question number 13 यहाँ पर एक बच्ची कहती है कि धूत में कपड़ी कपड़े जल्दी सूख जाते हैं यह डैस की सम समझ को प्रदर्शित करती है अहम के लिचिंतन देखें यहाँ पर किसी व्यग्यानिक का नाम नहीं लिखा है लेकिन यह question भी पियाजे से ही है ठीक है तो एक बच्ची गर कहा रही दूत में कपड़े जल्दी सूख जाते हैं इसके पीछे कोई ना कोई रीजन होगा क्यों कपड़े जल्दी सूख जाते हैं मतलब कोई ना कोई कारण है और थात यहाँ पे कारण एवं प्रभाव की समझ को प्रशित कर रही है तो यहाँ पे अगर आपको option था भी बिल्कुल सही है comment box इत बार जरूर देखिएगा वहाँ पे हम ठ्रिकी वीडियो के प्लेलिस्ट के देखिए तीसरा प्रशन मिल गए आपको जीन प्याजे से देखिए अब आपको यहाँ पे प्याजे की थियोड़ी पढ़ना जरूरी है ठीक है तो जीन प्याजे भाई वंडे एक जाव शुड़ी लिखिएगा यूटूब में आपको वीडियो मिल जाएगा प्याजे क्य कहते हैं कि बच्चों का तो चिंतन है वो वैसकों से क्या आकार में भिन्न होता है तो आकार में तो भिन्न नहीं होगा क्या आप देख पाते हैं आकार कैसा है चिंतन तो यह तो पहले ही दोनों गलत होगे क्योंकि आकार चिंतन का हम आकार देख नहीं सकते है ना तो यह दो में भिन्न होता है प्रकार के अब भर करके देख लिए बेटर कौन हो रहा है चलिए हम एक भर करके देखते हैं पहले यहां पे पहले भर करके देखते हैं यह वाला प्रकार में भिन्न होता है देखे तो प्रकार मतलब अलग अलग तरीके से बच्चों का चिंतन वैसकों से प कुछने का तरीका इस तर कुछ और होगा तो यहां पर यही अंसर सही होगा प्रकार में भिन्न होता है बजाए मात्रा की ठीक है मात्रा में यह वाला जो अगर आप भरेंगे तो मात्रा में भिन्न आ जाएगा ठीक है तो यह गलत हो जाएगा समझ में आया प्रकार में भिन्न विद्यार्थियों को प्रेडित करने के लिए भासर देना इसलिए कहते कि की वर्ड वाले वीडियोज आपको देखने चाहिए हंदी मैथ संस्क्रट पेड़ागोजी प्रश्ने पूचने को बढ़ावा दिये भीना मतलब आप प्रश्ने पूचने को बढ़ावा ही नहीं दे कि यहां पे एक लालच की इस्तिती बन जाती है देखते हैं और option साद इससे बहतर मिल जाए तो 15 option में D कह रहा है नुबोधन और संकेत दे रहा था था ना जो किसी तो प्रशन पूछना हमने आपको positive वाले keyword में ही बताया था कि जहां पर प्रशन पूछने को बढ़ावा दिय जाड़ा चांसे जो होंगे वो प्रशन का उत्तर सही होगा अब सकारात्म कैसे देखें यहां पर question में कहीं पर negative word का प्रयोग नहीं हुआ मतलब नहीं जो है नहीं सब्द वो नहीं दिया है यहां पर ठीक है तो यहां पर answer मिलेगा option number D question number 16 वाइगोच्की के अनुसार बच्चे सीखते हैं परिपक को होने से अनुकरण से वैसकों और समयसकों के साथ परशपर क्रिया से जब पुनरबलन प्रदान किया था देखें बच्चे हर तरीके से सीखते हैं अनुकरण से भी सीखते हैं लेकिन जब यहां पर नाम लिख दिया गया वाइगोच्की के अनुसार तो वाइगोच्की ने अपने शिद्दान को यह कहा है कि बच्चे परस्पर अन्ता क्रिया से सीखते हैं वैसकों और समयसकों से समाज में विद्यालाय में परिवार में हर जगे अन्ता क्रिया के द्वारा परस्पर क्रिया के द्वा सीखते हैं पॉजिटिव अले की वर्ड में भी हमने आपको यह चीज पताई थी कोहल बर्ग ने प्रस्तुत की हैं सारेरिक विकास के चलड संविगात्नक विकास के चलड नैतिक विकास के चलड संग्यानात्मक विकास के चलड तो आपको भी भी ने बताया था कि संग्यानात तीन इस्टे प्यानी तीन इस्तर और छे अवस्थाएं बताई है कोहल बर्मे नैतिक विकास के चलड में अगला कुशन देखिए इस कांसर आपको मिलेगा सी और चलड कितने गर आपसे पूछे तब भी आपको क्या वदाना है तीन चलड पताए अवस्थाएं पूछे तो छे निम्मलिकित में से कौन सी सिती बाल के निस्त कच्छा कच्छ को प्रदर्शित कर दी चाइल्ड सेंट्रल एजूकेशन में क्या होता है पच्चे की रुचियों को ध्यान में रखा जाता है किसी भी प्रकार का भीदवाव नहीं किया आता है साहरे option में कहा जा रहा है एक मात्र संसाधन पार्ट पुस्तक तो हमने आपको बताया था एक मात्र अगर है केवल है तो वो question का उत्तर नहीं होगा क्योंकि प्रश्ण क्या है सकारात्न प्रश्ण में कहीं negative सब्द जैसे नहीं नहीं लिखा है ठीक है अप नहीं नहीं लिख सच्ची का नोट लिखा रही और फिर उन्हें क्या है याद करने के कहा याद करने के लिख कहा जाना यहां पर यदि नहीं होगा याद होगा तो बच्चे को याद करने के लिख कहा जाना तो यह भी गलत हो गया और कौन सा देंड वाला भी गलत हो गया एक मात्र वाला भी अर्थात बाल के लिए सिच्छा क्या है एक अच्छा जिसमें सिच्छार्थी समों में बैठे हैं और सिच्छी का बारी बारी से प्रतेक समों में जा रही हमने आपको शुरुआत में क्या बता था कि प्रतेक बच्छे के संपर्थ में रहना प्रतेक बच्छे को ध्यान देना बाल के लिए सुच्छा के अंतरगत ये concept है बुद्धी क्या है? एक अकेला और जाती विचार है नहीं, दूसरों के अनुकलर करने की योगिता है नहीं, एक विसिष्ट योगिता है खहा सकते थे हम विसिष्ट योगिता है लेकिन वो बुद्धी के प्रिकार में पढ़ेंगे तो बुद्धी क्या है? सामर्थों का समुच्छे है ठीक है? बुद्धी क्या है? सामर्थों का एक समुच्छे है जो हमारे past concept होते है जो भी हम चीजे mind में feed करते हैं उसका एक कोई ना कोई कारक होता है वही कहते हैं बुद्धी, ठीक है, कहते हैं आपकी बुद्धी बहुत तेज है, बुद्धी कम है, तो सामर्थियों का एक समुच्च है, अगला क्वेशन देखिए, भासा विकास के लिए प्रारंबिक बच्पन काल है, भासा विकास के लिए प्रारंबिक बच्पन काल है, अ महत्तपूर नहीं अतिश्वेदल सील निर्पेच अपने आप अंसर निकल ला देखें कॉश्ण नमबर 20 के लिए यहां पर अंसर मिलेगा आपको अप्शन नमबर 20 क्यों कि प्रारंबिक बच्पन काल जो है भासा विकास के लिए क्या होता है अतिश्वेदल सील होता है एक से कच्छा में लड़कों से सिच्छक कहता है यह भी सीटिट का फैवरेट है इस पैटन पर एक कॉश्चन आता है जैसा कामकर रहे हैं तो ये कहा जा रहा है कि लड़के बनो लड़कियों जैसा बेवार मत करो ये जो टिपड़ी है टीचर के दोरा की गई एक अच्छा में क्या है ये क्या एक अच्छा बेवार है तो यहां पे भेदभाव किया जा रहा है लड़के लड़कियों में तो ये तो होगा नहीं अच्छा उदार तो नहीं होगा लड़के लड़कें में भेदभाव की रोड़िबत दारना को प्रदर्शित करता है और यही इसका उत्तर होगा question number 21 के लिए option number B क्योंकि यहां पर भेदभाव की बात कही जा रही है question के option में साब साब लिखा है question number 22 यहां पर आकलन अब ऐसा प्रश्णा आ जाए तो बिए मस सोची रहे कि प्रश्णी में तो कुछ पूछी नहीं रहा था आकलन लिखा है बाकी के options पढ़ने हैं और आपको देखना है कि चारों में आकलन से संब्दे कौन सी बात सबसे सही कही जा रही कई बार question पूछता नहीं कि आप से क्या answer जानना चाह रहा है जिसे यहां पर सीखना लिखा है तो आपको पढ़ना है चारों option और देखना है कि सीखने के संब्द में कौन सी बात यहां पर बहतर लिखी हुई है ठीक है ऐसे आपको थोड़ा सा logic लगाना पड़ेगा तो आकलन के संब्द में यहां पर क्या है कहा जा रहा है बच्चों में प्रत्यों गितात्मक भावना को सक्री रूप से बढ़ावा देता है यहां पर दबाओ और तनाव की बात कहिए तो उमनें बताया था कि दबाओ आपको नहीं विराना है बच्चे पे ठीक है सीखने में सुधार का एक तरीका है या फिर बच्चों को लेबल और वरगी करत यहां पर भी बच्चों को अलग अलग किया रहा है बाटा जा रहा है वरगी करत किया जा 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 रहा है अब यहां पर दो आप्शन आपके पास बसते हैं क्वेशन नमबर बाइस के ल ले रहे तो उसकी कभियों को पता लगाएंगे फिर उसमें सुधार के लिए प्रयास करेंगे तो अर्थात क्या है यह सुधार का एक तरीका है ना कि यह प्रभावसाली ऑप्शन यहाँ पे ज्यादा बेटर है सी है आकलन के संबंद में जो पहले ऑप्शन में लिखी गई है सक्री रूप से बढ़ाओ देता बात गलत नहीं है लेकिन वरियता हम देंगे यहाँ पे कि यह एक सुधार का तरीका है क्योंकि यह ज्यादा प्रभावसाली है डालेक्ट क्वेस्टन से रिलेटेड है तो इसका अंसर मिलेगा ऑप्शन नमबर सी आप कितने प्रशनों के स बनाते हैं आपके लिए मिलिकित में से कौन सा है कथल समाविशन का सबसे अच्छा वर्णन करता है यह विश्वा से कुछ बच्चे कभी कुछ सीखी नहीं सकते बिलकुल गलत बात हर बच्चा सीख सकता है अगर उसको सही डंग से सिखाया जाए तो यह गलत हो गया यह दर क्रिप्टेड है कम पढ़ता है बहुत इसको याद रहता है हम बहुत पढ़ते नहीं या लेकिन मनों भिज्ञान के अंतरगत यह नहीं मानेंगे हम बाल केंदे सिख्चा के अंतरगत बिलकुल नहीं मानेंगे तो समाविशन का सबसे अच्छा वर्णा कौन सा करता है यह ए एक जैसे, एक में समावेश करना, मतलब किसी भी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं करना, तो question number 23 के लिए be option correct होगा, question number 24 देखिएगा, वंचेत बर के प्रेश्टवियों में के बच्चों को सिच्छा प्रदान करने के लिए सिच्छ क्या चाहिए, आज हमने question आपको पढ़ान इतने question के answer ठीक से कर पा रहे हैं, ठीक है, कई बार होता है कि जल्दवाजी में आम लोग ज्यादा पढ़ते लिए और कुछ questions के answer गलत लगा देते हैं, तो यह practice, यह habit आप भी अपने अंदर लाइए, एक question हम से गलत हो गया था, कौन सा question गलत हुआ था, वो भी अभी मापक हो जाएगा, लिखित कार देना बहुत सा यह भी गलत, तो बहतर option क्या यहाँ पर, उनके बारे में अधिक जानकारी जुटाने को प्रयास करें, और देखिए, यहाँ पर लिखाए ला, चर्चा में सामिल करें, अवसर देना, तो सहित करना, यह अपने आपने आपने सही उ संबर के पेपर में, दस मिनट में सारे कोशन हो गए थे, बस कैसे negative, positive, negative, positive, कई बार कोशन ही नहीं पढ़ना पड़ता है, आप option देखकर के ही जान जाएंगे, यह उसका उत्तर नहीं होगा, तो यह habit लाईए आप दिरी दिरी आपके अंदर आ जाएगी, नहीं लिकित में स कौन सा बेवार बच्चे की अधिगम निर्योगिता की पहचान करता है, आप मान जनक बेवार नहीं, देखे अधिगम निर्योगिता, learning disability, हर बार एक question इस से आता है, तो यहाँ बी को डी पढ़ रहा है बच्चा, मतलब बी ऐसे लिखा जाता है, बच्चे को डी पढ़ रह बच्चा मतलब डी पढ़ रहा है, वाज को साउलिटा पढ़ रहा है, एक किस को बारा, तो यहीं है इसका उधारण option number B, अधिगम निर्योगिता, पढ़ने में विकार, एक बच्चा जो आंसिक रूप से देख सकता है, उसे सिच्छा नहीं देनी चाहिए, भई आंसिक प्रावधान के, और यहां पर कादरा विसेस प्रावधान के, तो आप क्या करेंगे, क्ष्च्छन number 26 के लिए, देख रहा है बच्चा, तो हम उसके हिसाब से मल्या देखने वाली जो सामगरी है, वो नहीं प्रियोग करेंगे, लेकिन विसेस प्रावधान करते हैं, सुनने सके, अपने डावर्स को क्लियर कर सके, पूच्छ सके, तो यहां पर option number C सही होगा, और 27 वाला गलत हुआ था, यहीं क्ष्चिन वाला गलत हुआ था, इसमें हमने यह नहीं देखा कि बिना किसी विसेस प्रावधान, यहां तक देखा नेमित विद्याले और यहीं हमने लग स्था, तो यह गलत हो गया था, ऐसे आपको हम नहीं करना है, चारों options को पढ़ना है, यहां पर इंद विद्याले में, यहां पर इंसर आएगा आपको option number C, यहां पर यहां तरीके से कोई बदाएगा नहीं, ठीक है पढ़ाते हैं, आपको इस तरीके से कोई नहीं बताएग ठीक है अपनी कम्ई को ठीकित अब देख लीजिए गां बहुत सारे यूटूउब जैनल से कॉष्चिन अम्बर 27 से आप इस सीखना संवेगों से छीड़ संबन रखता है शीखने वालों के सम्वेगों से सोतंत्र है, सीखने वालों के सम्वेगों से प्रभावित होता है, सीखने वालों के सम्वेगों से प्रभावित नहीं होता, देखे पहली बात तो कोशन नंबर सता है, सीखना है कि आप यह जान लिए, लर्निंग, बिवहार में इस्थाई परिवर्तन जो होता है वही कहलाता है आपका सीखना अधिकम ठीक है तो अगर आप मालिया अगर आप दुखी है फैमिली में कुछ ऐसा है जो ठीक नहीं है या देश में कुछ ऐसा है जो ठीक नहीं है या आपके समाज में कुछ ऐसा जो ठीक नहीं है आप अंदर से दुखी है तो क्या आ पाएंगे आपका पढ़ने में अच्छ तरीके से मन लगेगा मन नहीं लगेगा वही बात कहींगा और यहां पे कि सीखने वाले समवेगों से प्रभावित होता है मन अगर आप खुश होते हैं बहुत जादा तो आप हो सकता है घंटे के बज़ाए दो घंटे पढ़ ले तो क कहीं न कहीं सम्वेग जो है सीखने को प्रभावित करता है option number C बहतर होगा question number 28 अपने चिंतन में अवध्रनात्मक परिवर्तन लाने अद्धिक टाइप किया है question तो हो सकता है कहीं कहीं कर टाइप मिश्टेक हो हम आपको जो समझार है उस पे आप ज्यादा ध्यान दिजेग अपने जो लोग नोट्स के लिए परिशान रहते हैं कि नोट्स से ऐसा कुछ होता नहीं है अगर आप कम समय में पढ़ना चाह रहें नोट्स लेना ही चाह रहें तो वर्ट्सप नंबर है आप इस पर मैसेज करके प्राप्द कर सकते हैं और batch course भी चलना है मारे वाँ ठीक ह सब्सक्रत इंग्लिस सभी की अलग अलग टीचर हैं तो आप उनसे पढ़ सकते हैं छोड़े सी फीस होती उसका प्रोसेस आपको वर्ट सिप्टमबर पर बता दिया जाएगा अपनी चिंतन में अगर आपको अगधानात में परिवर्टन लाने है सिच्छार्थियों के समझ बनाने के लिए सिच्छिका को क्या करना दिकिए यहाँ पर पहने ऑप्शन में क्या लिखा है हतोतः जैसे आपको हतोतः आपकोतिस नहीं करना चाहिए तो फिर वो उप्शन सही हो जाएगा ध्यान दिजिए कद às balls cirane नहीं करना चाहिए तो फिर श प्रक्रिय बदता क क्या रत है प्रात्मी विद्याले के कच्छा कच्छ के संदर में प्रक्तिया बदता का क्या थे सिच्छक का अनुक्रण हो नकल करना चांच परताल करना प्रशन पूछना वाद विवाद सिच्छक यहां पर नकल करना याद करना गलत हो गया यहां पर भी नकल करना अब आपके पास एक ह आप्शन बचना है कहां जाएंगा खुछ सोचिए आप यहां पर सोच लोगे वाद विवाद वाद का मतलब लडाई जगड़ा नहीं है यहां पे वाद विवाद का मतलब है इसलिए इस कांसर आएगा भी उपर आई बटन में चेक करिए सीटेट पांच जुलाई की प्लेलिष्ट लिखके आ रहा होगा सीटेट जुलाई प्लेलिष्ट तो वह आप देखिए उसमें सभी वीडियो को हम एड़ करते रहें और अलग-अलग प्लेलिष्ट भी हम आपके लिए बना चुके हैं तो उसको भी आप देखिएगा लाश्ट कुश्चन होगा बच्चे तब शजनसील होते हैं जब एक किसी गत्विदी में भाग लेते हैं दूसरों के सामने अच्छा देखिए दबाव में नहीं आते बच्चे दबाव अपने आप में निगेट यू ह डाट से बचने के लिए नहीं बच्चे तब ज़्यदा से जनसील होंगे जब अपनी मरजी से शीखेंगे भाई अगर आपको जवर्दस्ती कोई क्लास में बैठा दे तो क्या बहतर सीख पाएंगे नहीं अगर आप अपनी मरजी से तदपर नहीं से लिए तो आप नहीं सी ठीक है यहाँ पर प्रक्री बदता नहीं होगा यहाँ पर होगा सक्री बदता स्वरी सक्री बदता होगा यहाँ ठीक है थाइक्यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए आल लबेश्ट